Hello guys, welcome back to our channel CSE concepts with Parinita. Guys, अभी अभी जस्ट gtu की तरफ से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट CIRCULAR आया है। ये CIRCULAR I would say कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स के लिए भी, और अभी जो कोविड की सिचुएशन चल रही है, हर एक जगह पे इतने ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं, हर तरह से gtu ने ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट और अच्छा फैसला लिया है। तो गाइस डिटेल में देख लेते हैं ये CIRCULAR में क्या बोला है gtu ने। बट ये जो CIRCULAR है, जैसे मैंने बताया, हर एक स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपके सर्कल में जितने भी gtu students हैं वो सबके साथ शेयर कर दीजिए आपके ग्रुप्स में, because this is really important for every GTU student, right. और उसके अलावा अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरह से हर एक CIRCULAR या gtu related हर एक अपडेट को सबसे पहले आपके पास पहुँचाने के लिए सब्सक्राइब भी कर देना और उसके पास जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। तो गाइस देखिए यहाँ पे क्या बोला है gtu ने इस CIRCULAR में। अम, जैसे आप डे-, डेट देख पा रहे हो, आज का ही है, अभी थोड़ी देर पहले का ही है। Regarding COVID nineteen vaccination before winter 2021 exam form filling. तो इससे क्या पता चल रहा है कि आपके अभी 2021 के जो एग्ज़ाम्स होंगे उसका आप जो एग्ज़ाम का फॉर्म फिलअप करोगे उसके पहले आपको वैक्सीनेशन ले लेना पड़ेगा। तो देखिए डिटेल में देख लेते हैं CIRCULAR में क्या बोला है। Government has announced liberalized and accelerated phase 3 strategy of COVID-19 vaccination. The nation's entire adult population, that is, all the citizens above the age of 18 years, will be allowed to receive the vaccination from May 1, 2021. तो इधर वही लिखा है। I guess आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को पता ही होगा, नहीं भी पता तो मैं बता देती हूँ कि हमारे गवर्नमेंट ने ये एक बहुत ही अच्छा डिसीजन लिया है दैट अब तक क्या हो रहा था, जो भी सिक्सटी प्लस, अ, सिक्सटी प्लस एज था जिनका भी, उनको पहले वैक्सीनेशन मिला था, फिर जो 45 प्लस एज वाले हैं उनको वैक्सीन मिले थे। बट अभी डायरेक्टली गवर्नमेंट ने बोल दिया है because Covid के केसेस इतने ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तो अभी क्या होगा, फर्स्ट मई से, मई के 1 तारीख से सारे जो सिटीजन्स हैं जो भी 18 प्लस एज के हैं, अगर आपकी एज 18 या उससे ज़्यादा है तो आप सब लोग वैक्सीन ले सकते हो, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट ने फर्स्ट मई 2021 से लागू करने का अच्छा फैसला लिया है। तो यहाँ पे वही लिखा हुआ है कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन के रिलेटेड गवर्नमेंट ने ये एक बहुत ही बड़ा और अच्छा फैसला लिया है। India is vaccinating people at world record pace and it is our moral duty to continue this with even greater momentum. तो गवर्नमेंट ने इतना बड़ा फैसला लिया है और इतने अच्छी तरीके से वैक्सीनेशन का काम हो रहा है, तो हमें भी उसको पूरा अ, साथ देना चाहिए। और देखिए इधर स्टूडेंट्स के बारे में क्या लिखा है, all the students who have attained age of 18 years as on 1/5/2021 are hereby informed that it is mandatory to get COVID-19 vaccination before filling winter 2021 exam forms. तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि अभी विंटर 2021 के जो एग्ज़ाम फॉर्म्स होंगे, आपके 2021 में जो एग्ज़ाम्स होंगे उसके आपको एग्ज़ाम फॉर्म भरने होंगे, उसके पहले ये सारे स्टूडेंट्स के लिए कंपलसरी है, ठीक है, मैंडेटरी यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि मैंडेटरी या फिर कंपलसरी है, सारे स्टूडेंट्स को वैक्सीन ले लेना है, उसके बाद ही वो लोग अपने एग्ज़ाम के फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। तो बट हाँ वो है कि अगर आपकी एज 18 इयर्स हो गई हो तो ही, बिकॉज गवर्नमेंट की तरफ से जो 18 या उसके ज़्यादा के एज के हैं उन्हीं को वैक्सीन दिया जा रहा है। तो ऑब्वियसली अगर आप 18 एज अभी तक आपकी पूरी नहीं हुई है तो आप वैक्सीन नहीं ले सकते। बट जो भी स्टूडेंट्स 18 या फिर 18 से ज़्यादा एज वाले हैं उनको कंपलसरी अपना वैक्सीनेशन करवा लेना है, वैक्सीन ले लेना है। Along with the prevailing GTU norms, institutes will have to allow only the students who have taken COVID-19 vaccination to fill their winter 2021 exam forms. तो यहाँ पे क्या बोला है कि इंस्टीट्यूट मतलब आपकी जो भी कॉलेज है या जो भी इंस्टीट्यूट है वो चेक करेगी कि आपने वैक्सीनेशन लिया या नहीं लिया, और अगर अगर आपका वैक्सीनेशन ले लिया होगा आपने तो ही आपको विंटर 2021 के एग्ज़ाम फॉर्म्स भरने दिए जाएंगे। तो गाइज़ हो सकता है कि वैक्सीन जिनका भी हो जाता है, आपको पता होगा अगर आपके पेरेंट्स ने या किसी ने भी घर पे लगाया हो तो मैसेज आ जाता है या सर्टिफिकेट जनरेट हो जाता है कि आपका वैक्सीनेशन कंप्लीट हो गया है, फर्स्ट डोज कंप्लीट हुआ है, सेकेंड डोज कंप्लीट हुआ है, जो भी है, राइट। तो अगर उस तरह से आपको प्रूफ दिखाना पड़ेगा, अगर आपने प्रूफ दिखाया, आपने वैक्सीनेशन करवा लिया, तभी आपको एग्ज़ाम का फॉर्म भरने दिया जाएगा, वरना नहीं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट और अच्छा फैसला लिया है gtu ने। ये काइंड ऑफ मेरे हिसाब से सिर्फ इसीलिए ही है कि सबको एनकरेज किया जाए कि जितना जल्दी हो सके सब लोग वैक्सीनेशन जो मिल रहा है उसका फ़ायदा ले पाए, वैक्सीन लगवा ले, और उतनी ही ज़्यादा जितनी ज़्यादा सब लोग वैक्सीनेशन लगवा लेंगे उतना ही ज़्यादा जल्दी हम लोग कोविड से फ्री हो पाएंगे, राइट। तो इसीलिए ये एक इम्पॉर्टेंट फैसला है कि फर्स्ट मई 2021 से अभी मई एक तारीख से जो वैक्सीनेशन चालू हो रहा है, सारे स्टूडेंट्स को जो भी एलिजिबल है जितना जल्दी हो सके उनको अपना वैक्सीनेशन ले लेना है, बिकॉज अभी gtu ने अपने नॉर्म्स में भी ये चीज़ इंक्लूड कर लिया है, ठीक है। और सारे gtu स्टूडेंट्स के लिए एटलीस्ट ये कंपलसरी है कि उनको करवाना पड़ेगा। सो गाइज दैट्स ऑल जो ये CIRCULAR में बोला गया है। ये CIRCULAR अभी थोड़ी देर पहले ही आया है जिसे मैंने बताया। प्लीज़ अपने सारे ग्रुप्स में क्लासमेट्स फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए ताकि सबको इसका इन्फॉर्मेशन रहे और जितना जल्दी हो सके मई फर्स्ट या सेकेंड वीक में ही सब लोग अपना वैक्सीनेशन लगा लें। Thank you so much.